तो आज की हमारी इस क्लास में हमें रिवीजन क्लास कर रहे हैं फॉर the formula. तो आज हम जो है फॉर्मूला के ऊपर आपके साथ बातचीत करेंगे। तो इसमें बहुत सारे फॉर्मूले हम कवर करेंगे, तो वन बाय वन देखिए, समझिए, इंपॉर्टेंट चीज़ को नोट कर लीजिए और फिर प्रैक्टिस के बाद मुझसे पूछ लीजिएगा। तो सबसे पहले जो हमारा जो फॉर्मूला है वो है लॉजिकल एंड मैथमेटिकल ऑपरेटर्स। ठीक है, तो क्या है लॉजिकल एंड मैथमेटिकल ऑपरेटर्स? देखिए क्या है, सबसे पहले मैथमेटिकल ऑपरेटर की बात करें तो मैथमेटिकल ऑपरेटर होता है plus, minus, divide, multiply and power. ये सब क्या है मेरे? ये सब मेरे मैथमेटिकल ऑपरेटर है। तो बोले मैथमेटिकल ऑपरेटर फिर से होगा क्या? तो क्या होता है कि कोई भी कैलकुलेशन जब आप करते हैं, जैसे मैं 20 यहाँ पे लिखा और 30 यहाँ पे लिखा, अब इन दोनों के बीच में मुझे सम करना है, तो इक्वल सम का फॉर्मूला लगा के इसको सेलेक्ट करके एंटर करेंगे तो यहाँ आपका 50 आएगा। लेकिन इसी चीज को हम ऑपरेटर मतलब कि प्लस के साइन से भी कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे देखिए प्लस के साइन से हमने किया तो क्या रिजल्ट आ गया, 50 आ गया। तो दोनों सेम है, बट ये जो सम का फॉर्मूला है, दिस जो फॉर्मूला है वो इंडिविजुअल नहीं है, ये कुछ लिमिटेड है।
हम्म,
मतलब कहने का मतलब ये हुआ कि जो फॉर्मूले आप देख पा रहे हैं ये सब तो लिमिटेड है ना,
जी।
एक घट सकते हैं, बढ़ सकते हैं। और नीचे जो फॉर्मूला आपका है, ये फॉर्मूला आप अपने हिसाब से जैसे मर्जी उसे लगा सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल कि क्वार्टर 1 है हमारे पास, क्वार्टर 2 है। क्वार्टर 1 की 50 सेल है, क्वार्टर 2 की यहाँ 60 सेल है, और यहाँ पे ग्रोथ है। तो हमें क्या निकालना है, ग्रोथ रेट निकालना। तो ग्रोथ रेट की जो मैथमेटिक्स, क्योंकि इसमें हमारे पास Excel में तो हो सकता है फॉर्मूला हो चाहे ना हो, या होता भी है तो ऐसा हो सकता है कि यहाँ पे जो चीजें दी गई है <coughs> उसकी कैलकुलेशन आपकी कैलकुलेशन अकॉर्डिंग फिट ना बैठे। तो यहाँ बोलता है कि latest minus oldest divide by oldest. अब ये मैथमेटिकल फॉर्मूला है, तो इसको आप यहाँ पे इजीली कर सकते हैं कि इक्वल क्वार्टर 2, देखिए ब्रैकेट में लिए क्योंकि बोर्ड मास मेथड को फॉलो करना है, कैलकुलेशन सीक्वेंस को, और यहाँ हमारा क्वार्टर। एंटर आते ही <clears throat> decimal में आ जाएगा, इस पर हम परसेंटेज का सिंबल ले लेंगे, ठीक है।
जी।
अब यहाँ पे एक और कैलकुलेशन हुई, तो चलिए एक और कैलकुलेशन की हम बात करते हैं। जैसे मेरे पास प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल हमारा 50,000 है, 5 लाख हो गया। रेट हमारा मान लीजिए कि 10% है और टाइम 3 साल का है। मुझे इस पे अमाउंट निकालना है, तो अमाउंट निकालने के लिए मेरे पास FB का फॉर्मूला है, लेकिन मैं उसकी कैलकुलेशन पर ट्रस्ट नहीं है। मैं अपना मैथमेटिक यूज करना चाहता हूँ कि amount equal to P multiply by 1 plus R divide by N power of T multiply by N। Okay,
जी।
इसको कैसे करें? अब एक कैलकुलेशन थोड़ा लंबा है ना, तो अगर चाहे वो मैथमेटिकल कैलकुलेशन हो या आपके Excel की फॉर्मूले हो, अगर लंबी चीज है तो उसको आप जो है, क्लास चल रहा है तो
हाँ जी।
जी सर।
ज्वाइन कीजिए ना। आप पहले मीटिंग ज्वाइन नहीं करते हैं क्या?
हाँ हाँ। क्या सर?
सेम लिंक है, हर दिन लिंक सेम होता है। ओ सॉरी, कोई और फोन पे। तो यहाँ आप देख पा रहे हैं कि P multiply by 1 plus R by N और power of T multiply by N कर दिया। इसको हम टुकड़ों में तोड़ेंगे। सुरेंद्र जी ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये आगे भी आपको सपोर्ट करेगा। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले 1 प्लस ब्रैकेट में R मतलब कि रेट डिवाइड बाय N मतलब कि 12, मतलब मंथली कैलकुलेशन इसलिए 12, क्वार्टरली होगा तो 4, ईयरली होगा तो 1, डेज बाई होगा तो 365, ऐसा लेंगे। निकिता जी हमारे पास है जो कि बैंक से है, तो इस कैलकुलेशन को और अच्छे तरह से जानते होंगे। अब यहाँ पे करते हैं टाइम मल्टीप्लाई बाई एन। क्या निकिता जी सही बोल रहा हूँ मैं?
जी सर।
तो यहाँ हम कर देंगे टाइम को 2 से मल्टीप्लाई। अब इन दोनों को पावर लेंगे, तो पावर के लिए मैंने बताया था कि ए सिंबल होता है जो शिफ्ट के साथ 6 को प्रेस करने पे आता है। तो इन दोनों को हम शिफ्ट के साथ इस सिंबल को, पावर सिंबल को यूज करके इसको सेलेक्ट किए, तो इन दोनों का पावर निकल गया। आफ्टर that हम इसकी प्रिंसिपल के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो रिजल्ट आप देखेंगे कि आपके सामने 67,409 रुपये कुछ पैसा है।
अब हमने तोड़ के कैलकुलेशन किया तो हमें पता चल गया कि कहीं पे कोई प्रॉब्लम होगा तो पता चल जाएगा कौन से पार्ट में प्रॉब्लम है, तो उसको हम सॉल्व कर सकते हैं। एक बेनिफिट होता है जब आप इसको कोई भी फॉर्मूले को स्प्लिट करके लगाते हैं तो कोई फॉर्मूला अगर सही से परफॉर्म नहीं करेगा तो आपको तुरंत पता चल जाएगा कि कौन सा फॉर्मूला परफॉर्म नहीं कर रहा है, तो उसके ऊपर आप काम करेंगे। अब इनको बारी आती है क्योंकि इनको ये अलग अलग सेल पे है, लेकिन सारे फॉर्मूले को मुझे एक सेल पे लगाना है। तो यहाँ पे जो हम यूज करते हैं एक मेथड यूज करते हैं, हम इसको कॉपी करेंगे और यहाँ ये क्या है C14 and D14। C14 का फॉर्मूला भी मैंने कॉपी करके लाया है, तो C14 के जगह पे ब्रैकेट में C14 का फॉर्मूला मैंने पेस्ट कर दिया। ऐसे हम D14 को ब्रैकेट के सॉरी इक्वल के बाद का जो फॉर्मूला है सेलेक्ट करके कॉपी किया, एस्केप मार के मैं सेल से बाहर आऊंगा और जहां D14 है वहां पे D14 का फॉर्मूला पेस्ट कर दूंगा। अब यहां हम इन दोनों को डिलीट कर देंगे तो मेरे फॉर्मूले में कोई फर्क नहीं होने वाला। फिर फाइनली इसको सेलेक्ट कॉपी करेंगे सेलेक्ट करके, और यहाँ जहाँ पे मेरा E14 है उसके जगह पे, लेकिन ब्रैकेट में जरूर डालिएगा, नहीं तो कैलकुलेशन में डिफरेंस हो सकती है। अब मुझे उठा के इसको यहाँ रखना है तो कॉपी भूल के मत कीजिएगा। तो कॉपी करते ही क्या होगा कि आपका जो B है C है वो अपना रेफरेंस चेंज करता है। इसको कट कीजिएगा और यहाँ पे पेस्ट कीजिएगा, ठीक है। सुरेंद्र जी समझ में आया आपको? सुरेंद्र जी
Yes sir. Yes sir.
चलिए अब इसमें आगे जो बढ़ते हैं उसमें क्या है यहाँ पे एक बार देख लेते हैं। अब नेक्स्ट जो प्रॉब्लम है उसको एक बार एनालाइज कर लेते हैं। नेक्स्ट प्रॉब्लम नेक्स्ट है कि मुझे कॉस्ट निकालना, सॉरी कॉस्ट है एमआरपी निकालना। तो एमआरपी के लिए हो सकता है कोई फॉर्मूला हो, लेकिन मैनुअली हम लोग क्या करते हैं कि हम पहले तो इसका 5% अलग करते हैं और फिर हम इसके अंदर 5%, हाँ, फिर इसमें हमें इसको जोड़ देते हैं। तो मैन्युफैक्चरर ने क्या किया, अपने खर्चे का 5% निकाला और अपने लागत पे जोड़ के डिस्ट्रीब्यूटर को दे दिया। डिस्ट्रीब्यूटर ने क्या किया, अपने खर्चे पे में से 10% अलग किया और अपनी लागत में जोड़ दिया और बेच दिया होलसेलर को।
होलसेलर क्या करेगा, अपने खर्चे में से 15% निकालेगा और दे देगा किसको, रिटेलर को। रिटेलर क्या करेगा, अपने खर्चे में से 20% अलग करेगा और जोड़ देगा अपने लागत में और दे देगा कंज्यूमर को। तो फाइनल प्राइस कितना हुआ, फाइनल प्राइस हुआ आपका 95 रुपीज। ठीक है, अब आपने देखा कि मैंने अलग अलग इसको कैलकुलेशन किया हुआ है, इसको एक जगह पे कैलकुलेशन, तो यहाँ B8 का हमने क्या किया, ये जो यहाँ पे देखिए C20 है ना, C20 पे C20 का फॉर्मूला हमने पेश कर दिया, जो B18 बगा है उसको पेश कर दिया। अब मैं इसको डिलीट कर सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको कॉपी किया हमने इसके फॉर्मूले, तो यहाँ देख सकते हैं D20, तो D21 पे जो D20 का D21 के ऊपर जो फॉर्मूला है, जो D20 से कॉपी किया है मैंने, उसका फॉर्मूला उसके जगह पे उसको डिलीट करके हम ब्रैकेट में डाल देंगे। ध्यान रखिएगा हमेशा ब्रैकेट में डालिएगा। और यहाँ भी D21 है तो इसको भी D21 के जगह पे D21 का फॉर्मूला हमने पेश कर दिया। हम यहाँ पे डिलीट करेंगे, फिर इसको D20 को फॉर्मूला कॉपी किए और यहाँ पे D20 के जगह पे इसको हम पेस्ट करें। फिर ऐसे इसी प्रोसीजर को हम हर सेल के लिए करेंगे। तो देखिए धीरे धीरे आपका फॉर्मूला बड़ा होता जाएगा। ठीक है, और इसी प्रोसीजर को मैं ले जा रहा हूँ। इसको फॉर्मूला मर्जिंग मेथड कहा जाता है और ये मेथड मेरा है। ये 2007 में मैंने इसको ईजाद किया था। अगर कोई बताता है तो उसने मेरे वीडियो से या मेरे किसी स्टूडेंट से सीखा है। तो 2007 में मुझे एक बच्चे को एक कॉम्प्लिकेटेड फॉर्मूला सिखाने में प्रॉब्लम हो रही थी, वो सीख ही नहीं पा रहा था। जब मैंने इसको स्प्लिट किया फिर सिखाया तो इजीली सीख गया। तो उसी दिन से मैंने मेथड को अपने कोर्स कंटेंट में डाल दिया। तो आप देख पा रहे हैं कि फॉर्मूला कितना लंबा हो पा रहा है। तो क्या लग रहा है शैलेंद्र जी, ये फॉर्मूला इतना लगा पाते हैं आप?
No sir.
नहीं लगा पाते ना। अब कट कीजिए यहाँ पे। तो इस तरह के लंबे लंबे फॉर्मूले अगर कोई लिखता है तो मत समझिए कोई चैंपियन है, वो हो सकता है कि इस मेथड का यूज किया होगा। ओके।
समझ में आ गया आपको? निकिता जी आया समझ में?
जी सर।
तो आगे चल के भी जो हम कई सारे फॉर्मूले को जोड़ेंगे ना, इसी तरह से चलेंगे। इसका दो स्टेप होता है, एक तो हुआ कि आप स्प्लिट करके अलग अलग लगाएं फिर कंबाइन कर लें, एक होता है स्टेप बाय स्टेप कि पहले एक लगाया फिर दूसरा लगाया फिर तीसरा लगाया फिर चौथा लगा, तो इस मेथड होता है। तो दोनों मेथड में आपको समझाऊंगा। हम बात करते हैं, हमने मैथमेटिकल ऑपरेटर का यूज करना सीख लिया और उसकी कैलकुलेशन भी हमने देख ली। अब बात करते हैं लॉजिकल ऑपरेटर की। तो लॉजिकल ऑपरेटर होता है equal, greater than, less than, greater than equal to, less than equal to, और यहाँ होता है not equal to. ये देखिए लेस देन ग्रेटर देन को इकट्ठा लिख देते हैं तो क्या हो जाता है, not equal. अब जैसे मान लीजिए कि मेरे किसी सेल में कोई फॉर्मूला लगा हुआ है पहले से, देख पा रहे हैं। अब मान लीजिए कि मुझे इन सबों जो फॉर्मूला लगा है इन सबों को चेक करना है कि क्या एक ग्रेटर देन 50 है या नहीं है। तो आप बोलेंगे सर इसके लिए इफ लगा लें, लेकिन इसके लिए इफ लगाने की ज़रूरत नहीं है, हम इसको जनरली ऑपरेटर चेक कर सकते हैं। तो रिजल्ट क्या आएगा, ट्रू फॉल्स। हमने क्या किया, हमने बोला कि J2 is greater than 50, अगर हुआ तो ट्रू, नहीं तो फॉल्स। इसको नीचे तक ड्रैग कर देते हैं तो ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स दिखेगा। आप लोग सर इसके लिए तब इफ लगाते हैं, इफ का फॉर्मूला। तो यहाँ ध्यान दीजिए कि जो इफ का फॉर्मूला है वो इफ का फॉर्मूला इस काम के लिए नहीं बना है कि चेक करे, वो जस्ट ये करता है कि अगर लॉजिकल टेस्ट में ट्रू आया तो ट्रू वाला पार्ट को दे देगा, अगर लॉजिकल टेस्ट में फॉल्स आया तो फॉल्स वाला पार्ट को दे देगा। ठीक है। लेकिन हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग इफ के अंदर ही डायरेक्ट दे देते हैं कि that is greater than 50 तो ओके, अदरवाइज पेंडिंग, राइट। तो इससे एक साबित नहीं होता है कि a part of the if है, ए इस इंडिविजुअल है, हमने यहाँ इफ के अंदर या एंड के अंदर या और के अंदर हमने इसको मर्ज किया है, इसका ध्यान रखिएगा। और एक चीज ध्यान रखिएगा और कि अगर आप Excel में ट्रू लिखते हैं तो उसकी वैल्यू 1 होता है और आप फॉल्स लिखते हो तो इसका वैल्यू 0 होता है। इसको साबित भी कर सकते हैं, आप ट्रू एंड फॉल्स को प्लस साइन से जोड़ दीजिए, रिजल्ट आपका 1 आएगा। अगर दो ट्रू होगा तो 2 आएगा, एक ट्रू होगा तो 1 आएगा। इससे साबित होता है कि true equal to 1 and false equal to 0।
अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले एग्जाम्पल की तरफ, जो कि है हमारा इफ का एग्जाम्पल। If का एग्जाम्पल, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इफ का यूज जो होता है वो किसी वैल्यू को चेक करने के लिए होता है। तो इफ ही नहीं, कोई भी फॉर्मूला लगाते हैं तो उसका कुछ तरीका है। आप इक्वल पर करके या प्लस करके कोई भी फॉर्मूला टाइप कर सकते हैं। हालांकि होता तो माइनस से भी है, बट माइनस का यूज नहीं करते क्योंकि इसका रिजल्ट चेंज कर देता है, माइनस भी कर देता है। लेकिन जनरली इक्वल से होता है। फिर आप यहाँ पे इफ लिखे, I if लिखे, आई लिखे, जो भी इनिशियल लेटर वर्ड लिखते हैं उससे रिलेटेड फॉर्मूला आ जाते हैं। आप अपने कीबोर्ड का जो एरो की है उसकी मदद से आप नीचे ऊपर कर सकते हैं। उसकी मदद से क्या कर सकते हैं, नीचे ऊपर इसको कर सकते हैं, ठीक है। और जो फॉर्मूला आपको अप्लाई करना है उस फॉर्मूले को क्या कीजिए, टैब से प्रेस कीजिए। जैसे ही टैब से प्रेस करेंगे आपके सामने क्या दिखेगा, फॉर्मूला का साइन टेक्स्ट। जो ये जो नीचे दिख रहा है इसको फॉर्मूला का साइन टेक्स्ट कहा जाता है। कि फॉर्मूले के अंदर क्या इनपुट है, तो यहाँ पे देखिए 3 दिख रहा है, इसका मतलब 3 इनपुट है, logical test, value of true, value false. तो जो लॉजिकल टेस्ट आपने देखा वो क्या है, ट्रू फॉल्स दे सकते हैं, या फिर यहाँ पे डायरेक्ट दीजिए कि this greater than 50, और value true and value false. अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, value true and value of false जो है स्क्वायर ब्रैकेट में है। अगर स्क्वायर ब्रैकेट में है इसका मतलब है कि ये ऑप्शनल है। क्या है, ऑप्शनल, मतलब नहीं भी देंगे तो हम बाहर निकल सकते हैं, रिजल्ट डिफॉल्ट आएगा। लेकिन अगर आप true and false logical test नहीं देंगे जो कि स्क्वायर ब्रैकेट में नहीं है, ऑप्शनल है, तो आपको फॉर्मूला से बाहर ही नहीं निकलने देगा। और जब भी कोई, जैसे आप मान लीजिए कुछ अमाउंट डालना है तो आप इस तरह से डाल सकते हैं, लेकिन कोई टेक्स्ट डालना है तो इन्वर्टेड कोमा के अंदर में डालना, इसका ध्यान आप लोग रखेंगे। और इसमें बहुत सारे Tricks हो सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए कि मैं यहाँ सीरियल नंबर जनरेट करना चाहता हूँ कि ऑटोमेटिकली सीरियल नंबर जनरेट हो जाए, तो सिंपली आप जो है इसके अंदर इफ का फॉर्मूला लगा सकते हैं कि इक्वल if, सामने वाले वैल्यू अगर ग्रेटर देन 0 है तो ऊपर वाले वैल्यू में +1 कर दे, अदरवाइज ब्लैंक कर दे। नीचे तक इसको ड्रैग कर दीजिए तो आप देखेंगे कि जैसे यहाँ पे कोई नाम लिखेगा सीक्वेंस नंबर ऑटोमेटिक जनरेट हो जाएगा। इसी तरह से मान लीजिए कि मुझे यहाँ पे टॉप 5 तक का सीक्वेंस नंबर या 10 तक का सीक्वेंस नंबर जनरेट करना है, 20 तक का सीक्वेंस नंबर जनरेट करना है, तो उसके लिए भी इफ का फॉर्मूला लगा सकते हैं कि 1, हमने यहाँ पे लिख दिया कि if ऊपर वाले वैल्यू में +1 करने पे ग्रेटर देन 20 होता है तो यहाँ पे ब्लैंक कर दे, अदरवाइज ऊपर वाली वैल्यू में प्लस कर दे, 1 कर दे। और फिर इसको एक संभावित एरिया तक इसको आप ड्रैग कर सकते हैं, कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, ड्रैग कर सकते हैं। और लेकिन देखा यहाँ पे एरर आया क्योंकि हमने जब ड्रैग किया तो हमने फ्रीजिंग मेथड का यूज नहीं किया, मतलब कि हमने M3 को ड्रैग, M3 को फ्रीज नहीं किया ताकि नीचे होने पे M4, M5, M6 हो गया। हमने एंटर प्रेस किया और नीचे की तरफ ड्रैग, तो यहाँ पे एरर आ गया। क्यों एरर आया? देखिए क्या है कि हमने यहाँ बोला हुआ है कि ऊपर वाली वैल्यू ग्रेटर देन हो जाए तो ब्लैंक आए, और ब्लैंक क्या होता है, टेक्स्ट होता है, इसलिए किसी भी टेक्स्ट में मेथड की भी कैलकुलेशन नहीं होती, इसे एरर दे रहा है। आप चाहते हैं कि एरर ना दिखे तो आप सिंपली क्या कर सकते हैं, फॉर्मूला को if error में रख सकते हैं। एक if error का फॉर्मूला होता है जो किसी भी एरर को किसी अनदर वैल्यू से रिप्लेस करता है। तो मैंने ब्लैंक से रिप्लेस कर दिया, तो अब जहां भी एरर आएगा उसको ब्लैंक से रिप्लेस कर देगा।
Sir one question.
हाँ बोलिए
सर, मतलब जो अपना परसों का प्रोग्राम था, मैंने जो बोला था इनडायरेक्ट मेथड से अपन ने वो फॉर्मूला डाला पूरा पेज में।
मैम। मैम वो बात करेंगे उस पर, अभी जो चल रहा है उसको चले तो बंदा डिस्टर्ब हो जाएगा,
हाँ जी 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 जी
ठीक है। बहुत सारे लोग हैं, हम आपकी बात भी सुनेंगे, लेकिन थोड़ा सा हम दिमाग में
सर वन क्वेश्चन था सर।
जी।
है आपकी प्रॉब्लम, हम क्लास में आ जाएंगे, ठीक है।
नहीं नहीं, वो if error ही था, तो ये वहां पे मैं यूज कर सकती हूँ। शीट अवेलेबल नहीं है तो एरर देता है ना रेफरेंस ऐसे करके, तो उसको मैं एरर में डाल सकती हूँ ना।
हाँ, मैं उस पर हाँ डाल सकते हैं, ठीक है, मैं उस पर भी आता हूँ,
हाँ जी जी ठीक है।
सर वन क्वेश्चन था सर।
मुझे दिमाग में है, आप लोगों की पूछी क्वेश्चन मेरे दिमाग में होता है तो टॉपिक में डाल देता हूँ। अब यहाँ पे चीज़ें कर सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम कब आती है, जब आपके पास बिटवीन होता है। जैसे मान लीजिए मुझे यहाँ पे इंसेंटिव देना है, तो आप बोलेंगे भाई यहाँ पे ग्रेटर देन 50 है और लेस देन 60 है, लेस देन 50 है, तो ग्रेटर देन 50 पे यहाँ पे 1000 दिख जाए, अदरवाइज 100 दिख जाए। तो इन चीज़ों के लिए आप जनरली if लगा सकते हैं कि if less than 50 तो यहाँ पे 1000, अदरवाइज 100, सिंपली आ जाएगा। लेकिन यही चीज़ जब बिटवीन होगा, मतलब कि मैं चाहता हूँ कि 50 टू 80 के बीच में आए तो 800, अदरवाइज 100। तो इसके लिए हम क्या यूज करेंगे, यूज करेंगे एंड। एंड हमने इसको सिलेक्ट किया और बोला ग्रेटर देन 50, वापस सेलेक्ट किया लेस देन 80, एंटर प्रेस कीजिए, रिजल्ट आ जाएगा। तो एंड फॉर्मूला क्या होता है कि दो या दो से ज़्यादा कंडीशन को चेक करता है, अगर सारा कंडीशन फुलफिल हुआ तो रिजल्ट आएगा ट्रू, अदरवाइज आएगा फॉल्स, ठीक है।
बट रिक्वायर्ड दोनों कंडीशन होना चाहिए। ट्रू फॉल्स को हम इफ के अंतर्गत डाल देते हैं, तो यहाँ 800 अदरवाइज 100, नीचे तक ड्रैग कीजिए, आपके आप अपने आप आए, राइट। अब सेम चीज यहाँ हम आगे बढ़ते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ सैटरडे संडे, मान लीजिए सेल्स में यहाँ पे डेज है, डेज में मैंने सैटरडे संडे डाला, डेज में हमने क्या किया, सैटरडे एंड संडे डाला। मुझे office टाइप देना है, तो अगर सैटरडे संडे हुआ तो यहाँ पे आना चाहिए ऑफ, अदरवाइज ओपन। तो यहाँ भी हम एंड का यूज नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ दो कंडीशन तो है पर दोनों रिक्वायर नहीं है, क्योंकि सेल में या सैटरडे हो सकता है या संडे हो सकता है। तो इसको हमने सेलेक्ट करके यहाँ बोला if condition, sorry if नहीं एंड और लगेगा, सॉरी और अगर इक्वल टू सैटरडे, फिर हम वापस इसको सेलेक्ट किए इक्वल टू संडे। अगर दोनों फुलफिल होता है तो रिजल्ट ट्रू आएगा या फॉल्स। और इसके जवाब पे मुझे खुद का रिजल्ट चाहिए तो we have use the if conditions. यहाँ सिंपली if में हम यहाँ पे दे देते हैं week off otherwise open simply. लेकिन जब बात कब हो, जब कंडीशंस अगर एक हो लेकिन रिजल्ट अलग अलग हो तब क्या करें। जैसे यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि मुझे लेस देन 50 हुआ तो 100 देना है, ग्रेटर देन 80 हुआ तो मुझे यहाँ पे 200 देना है। तो इस केस में जो ये एंड का मेथड यूज किया है वो इम्प्लीमेंट नहीं होगा। इसके लिए मुझे क्या करना होगा, नेस्टेड if, मतलब एक इफ के अंदर दूसरा इफ. तो यहाँ पे हमने इफ लगाया और बोला कि अगर a greater than equal to 50 है, फिर वापस इफ लगाया, इसको सिलेक्ट किया और बोला अगर a less than equal to 80 है तो 800। हर इफ के दो पार्ट होता है, ट्रू पार्ट या फॉल्स। तो इस इफ के ट्रू पार्ट में तो दूसरा इफ आ गया, दूसरे इफ के ट्रू पार्ट में आ गया 800 और फॉल्स पार्ट में आ जाएगा 200, क्योंकि दूसरा इफ का फॉल्स पार्ट तब चलेगा जब पहला if greater than 50 होगा। तो फिर ग्रेटर देन 50 मतलब कि वैल्यू आपकी जो है ग्रेटर देन 80 है। और फिर यहाँ पे अगर पहला इफ का ट्रू फॉल्स पार्ट चलेगा, इसका मतलब है कि 50 से छोटा है, तो यहाँ पे 100। एंटर प्रेस कीजिए, रिजल्ट आपके सामने आ।
तो एंड मेथड जब भी नेस्टेड if में लगाएं तो दूसरा इफ पहले इफ के ट्रू पार्ट में होता है। लेकिन जब और मेथड लगता है, जैसे इसमें ही अगर मैं बोल दूं कि मुझे सैटरडे संडे ऑफ नहीं चाहिए, यहाँ पे सैटरडे पे HD half day होना चाहिए, संडे हो ऑफ होना चाहिए और बाकी डेज में ओपन होना चाहिए। तो यहाँ हम लगाएंगे नेक्स्ट if अगर a equal to Saturday है तो यहाँ पे HD, आगे इफ लगाया और बोला कि अगर a equal to Sunday है तो ऑफ, अदरवाइज हमने क्या बोल दिया, ओपन। तो आप यहाँ देख रहे हैं कि हर दूसरा इफ पहले इफ के false part. Okay, enter press कीजिए, आपके सामने रिजल्ट आएगा।
तो हेलो सर।
हाँ बोलिए।
हाँ, इस पे और लगाना तो जरूरत नहीं है, if nested पे ही हो जाएगा ना।
हाँ, नेस्टेड से देखिए, और इसमें और लगेगा ही नहीं। और कहाँ पे लगता है, जहाँ पे रिजल्ट एक ही हो।
हाँ।
जैसे इससे पहले था कि वीक ऑफ या ओपन देना है तो वहां पर और लगेगा।
या।
हर कंडीशन के साथ अगर रिजल्ट चेंज होगा वहां पे फिर हमें नेस्टेड if लगाना,
ओके।
ठीक है।
ओके सर, दोनों फॉल्स।
अच्छा, अभी 2 मिनट के अंदर में मेरा मीटिंग जो है, मेरा जूम जो है बंद हो जाएगा, 45 मिनट में सेट है, तो आप लोग फिर से रीज्वाइन कर लीजिएगा सेम आईडी पासवर्ड से।
सर कितनी देर का लेक्चर है?
अभी और चलेगा 40 मिनट।
और 40 मिनट्स तो रिकॉर्डेड है क्या? क्योंकि मेरा office 8:30 का होता है ना, रिकॉर्ड होगा ही?
हाँ, तो आप लीव कर जाइएगा, रिकॉर्डिंग यूट्यूब पे जाएगी।
ठीक है, चलेगा।
ओके, तो ये यहाँ पे समझ में आ गया। अब बात करते हैं नेस्टेड if type. देखिए सुरेंद्र जी, देखिए जैसे कि मान लीजिए मेरे पास सेल्स है, हमने कुछ सेल्स फिगर दिया, अब मुझे इस पे इंसेंटिव देना है, but we have the slab, मेरे पास स्लैब है, तब क्या, जैसे 0 to 40 हुआ तो 500, 40 to 1 हुआ, 80 हुआ तो यहाँ पे 1000, 81 to 100 हुआ तो यहाँ पे 2000, ग्रेटर देन 100 हुआ तो 5000। इसके लिए क्या करें, इसके लिए जो हम यूज करेंगे वो यूज करेंगे नेस्टेड if, लेकिन सेम जो ऊपर मैंने बताया ना इसमें, इस मेथड से कि हर दूसरा इफ पहले इफ के फॉल्स पार्ट। अभी आप लोग दोबारा एक बार रिवाइंड कर लीजिए प्लीज। तो बेसिकली स्लैब इंसेंटिव कैसे देंगे, तो स्लैब इंसेंटिव के लिए यहाँ हम लगाएंगे फॉर्मूला if का।
सर रिकॉर्डिंग की परमिशन दे दीजिए।
जी जी,
Recording in progress.
मैं सबको दे दिया। अब यहाँ पे हमने लगाया कि इफ अगर a less than equal to 40 है तो यहाँ पे दिखे 500। फिर अगेन हमने इफ दिया, इसको सेलेक्ट किया, बोला कि लेस देन इक्वल टू 80 है तो 1000। अगेन मैंने यहाँ पे दिया कि लेस देन इक्वल टू 100 है तो 2000, और लास्ट में बोला कि इफ अगर a greater than 100 है तो यहाँ पे 5000। एंटर प्रेस कीजिए, ब्रैकेट क्लोज करने की जरूरत नहीं है, और ये आपके रिजल्ट्स आ जाएंगे। इस तरह के हम इस रिजल्ट को यूज करते हैं। अब यहाँ पे ये तो हो गई हमारी नेस्टेड if, इस तरह से इसको यूज कर सकते हैं। लेकिन जब मेथड में मेरे पास कॉमन हो, मतलब कि मिक्सअप हो, जैसे मेरे पास यहाँ पे कुछ पर्सन्स के नेम है, जिसमें मान लीजिए पूजा है और इसकी आईडी हो गया, यहाँ इसका डीएल है, इसका वोटर आईडी प्रूफ जमा कर रहा है तो यहाँ पे पेन नंबर है, डीएल है, वोटर है एंड पासपोर्ट है। मुझे यहाँ पे स्टेटस ओके करना है। क्यों? देखिए इसमें हम चाहते हैं कि अगर कोई एक में भी अगर डॉक्यूमेंट जमा कर देता है तो स्टेटस ओके होना चाहिए। तो इसके लिए तुम सिंपली एंड और लगाएंगे, और क्योंकि मल्टीपल कंडीशन नहीं है, सिंगल कंडीशन है, इक्वल टू वाई। फिर अगेन तो सबको सेलेक्ट करके मैं वाई कर देते हैं, किसी एक में भी वाई होगा तो और जो है रिजल्ट ट्रू देगा अगर किसी में भी नहीं होगा तो फॉल्स देगा यहाँ पे। लेकिन अगर कंडीशन बदल जाए कि हमें दो आईडी चाहिए, दो आईडी इन the sense कि हम चाहते हैं कि पैन तो होना ही होना चाहिए, पैन के अलावा डीएल, वोटर, पासपोर्ट इसमें से कोई एक होना चाहिए। सो इसे बैंक में मांगते हैं ना कि दो आईडी होनी चाहिए, तो यहाँ पे हम फॉर्मूला लगाते हैं क्या, एंड का, और कंपल्सरी कौन सा है, पैन नंबर, तो पैन के अंदर में वाई कर देते हैं, फिर वापस और लगाते हैं और यहाँ इक्वल टू वाई कॉमा इसको सेलेक्ट किया, इक्वल टू वाई कॉमा इसको सेलेक्ट किया, that is equal to Y। तो बाकी जो कंडीशन जो रिक्वायर्ड नहीं थे, एनी वन वाला कंडीशन था, उसको हमने और के अंदर में डाल दिया और यहाँ पे इसको हमने एंड के अंदर में डाल दिया। एंटर प्रेस कीजिए, रिजल्ट आपके सामने है यहाँ पे। तो ये एंड और की कंडीशन यूज करते हैं। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं, लेकिन क्या है कि रिपीट क्लासेस में चीज़ें अगर पूरा डिटेल में सिखाएंगे तो एक ही क्लास 2 घंटे की हो जाएगी। तो हम इसको मूव टू आगे बढ़ते हैं। आप प्रैक्टिस कीजिएगा शैलेंद्र जी, जहाँ दिक्कत होगी वहाँ हम आपको समझा देंगे। ठीक है शैलेंद्र जी? शैलेंद्र जी
Yes sir, yes sir.
आगे बढ़े।
जी।
अब हम बात करते हैं टेक्स्ट फॉर्मूले की, टेक्स्ट कैटेगरी की। देखिए कोई भी आप करेक्टर यहाँ लिखते हैं तो बाय डिफॉल्ट उसका एक कोड होता है, कोड जिसे देखिए यहाँ पे 65। वापस मेरे पास एक फॉर्मूला होता है कैर का। कैर फॉर्मूला क्या करता है, इसको करेक्टर में कन्वर्ट करता है। तो कोड से करेक्टर, करेक्टर से कोड एंड कोड से करेक्टर, इसका यूज हम करेंगे। अब कभी कभी क्या होता है कि हमारे पास जो data आता है ना उसमें बहुत सारे अनवांटेड ब्लैंक होते हैं। यहाँ पे आप देखिए सुजीत हो गया, सुजीत के बाद भी बहुत सारे स्पेस है, या बहुत सारे स्पेस के बाद सुजीत है। तो आप क्या कर सकते हैं कि आप यहाँ पे ट्रिम का फॉर्मूला लगा सकते हैं। ट्रिम का फॉर्मूला स्पेस को नहीं, अनवांटेड स्पेस को रिमूव करता है। जैसे कि यहाँ देखिए सुजीत जो आप देख पा रहे हैं, इसके बीच में बहुत सारे स्पेस था, बट एक स्पेस छोड़ के बाकी सारे स्पेस को रिमूव कर दिया। ठीक है, ट्रिम का फॉर्मूला। लेकिन कभी कभी क्या होता है कि मेरे पास रैप टेक्स्ट आता है, ऑल्ट एंटर प्रेस करके कर्सर नीचे चला जाता है तो हम लोग लिख देते हैं। लेकिन जब इस पे आप ट्रिम लगाते हैं तो क्या होता है कि आपको दिख रहा है सुजीत कुमार। अब चलिए इसकी लेंथ को काउंट करते हैं। हम लेंथ फॉर्मूला लगा के इसकी लेंथ काउंट किया जो कि था 12।
ठीक, तो हमारे पास 12। अब मैं यहाँ पे अगर मैनुअली काउंट करूँ तो आप देखिए कि सुजीत कुमार, सुजीत में आप देखिए 6 स्पेस है, 6 है और कुमार में 5 है, तो 11 होने चाहिए, बट ये 12 है, मतलब एक हिडन करेक्टर है टी और के के बीच में। तो ऐसे अनवांटेड करेक्टर जो कि दिखते नहीं है बट होते हैं, उसको साफ करने के लिए हम क्लीन का यूज करते हैं। अब क्लीन की जो रिजल्ट आई है उसको अगर लेन में देखते हैं तो आपको यहाँ दिखेगा 11, देखिए 11, तो साफ हो गया। बट ये तो इकट्ठा कर दिया। मैं चाहता हूँ सुजीत और कुमार के बीच में स्पेस होना चाहिए जैसे ऊपर दिया हुआ है। मतलब मैं बात कर रहा हूँ कि नॉन प्रिंटेबल मतलब कि हिडन करेक्टर को अनदर करेक्टर से रिप्लेस करने की। तो सबसे पहले जानते हैं कि किसी भी टेक्स्ट को अनदर करेक्टर से रिप्लेस कैसे करते हैं, किसी भी करेक्टर को अनदर करेक्टर से। तो उसके लिए सबसे पहला फॉर्मूला आता है सब्स्टिट्यूट का। अब जैसे कि मैं चाहता हूँ कि जो I1 है इसके अंदर जितने भी डॉट है, अब इस डॉट को मैंने इन्वर्टेड कॉमा के बीच में लिखा हुआ है, वो डैश में कन्वर्ट हो जाए। किसमें कन्वर्ट हो जाए? डैश। एंटर प्रेस किया, आप देखेंगे कि एक कन्वर्ट हो गया। अब इसमें भी देखेंगे तो यहाँ पे हम अगर ब्रैकेट कॉमा लगाते हैं, इसको सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करते हैं तो देखिए ये 2 आ गया, ये देखिए 1 आ गया, राइट।
सर टू लगाए सर।
तो इसमें देखिए इंस्टेंस नंबर क्या होता है कि 1 हमने लगाया तो जो पहला डॉट है वही क्लियर होगा, अगर इसमें हमने 2 लगाया तो दूसरा डॉट क्लियर होगा, 3 तो तीसरा। माने कि आप पोजीशन के हिसाब से करना चाहते हैं तो उसका यूज कर सकते हैं, और नहीं तो आप छोड़ दे ब्लैंक तो सारा का सारा जो डैश है उसको कर देगा।
सर ट्रिम कैसे यूज होता है सर? ट्रिम कैसे काम करता है?
क्या
ट्रिम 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 का काम क्या होता है?
क्लीन का काम सिंपल है कि इसके अंदर कोई नॉन प्रिंटेबल करेक्टर है, ऐसा करेक्टर जो दिख तो रहा है बट एक्चुअल में है नहीं, तो उसको साफ कर देता है।
मैं क्लीन ना, trim sir, TRIM trim,
Trim तो स्पेस को, अनवांटेड स्पेस को क्लीन करता है, बताया ना आपको मैंने
अनवांटेड स्पेस को क्लीन करता है।
जी।
ट्रिम का काम क्या करता है सर, फिर से बता।
अनवांटेड स्पेस को क्लीन करना,
Okay sir.
ये देखिए आपके सामने। अब एक फॉर्मूला और आता है रिप्लेस का। रिप्लेस फॉर्मूला भी आपके जो स्पेसेस है इसको करता है क्लीन।
Okay sir.
तो इसमें आपको देना पड़ता है, जैसे मैंने दिया ओल्ड टेक्स्ट, इसको दे दिया, आपको यहाँ देना पड़ता है स्टार्ट नंबर। ये करेक्टर के हिसाब से नहीं, पोजीशन के हिसाब से करता है। तो ये बोला है स्टार्ट नंबर, मतलब कि चौथे नंबर से एक, चौथे नंबर से आपका एक करेक्टर को स्लैश कर। तो ये देखिए जो डॉट है 3 और 3 के बीच में, उसको स्लैश कर। तो सब्स्टिट्यूट क्या करता है, करेक्टर को ढूंढता है, उसको अलग करता है, और रिप्लेस क्या करता है, पोजीशन को लेता है और उसको रिप्लेस करता है। ओके, अब यहाँ पे क्या होगा, क्योंकि यहाँ पे जो आप देख पा रहे हैं ये तो रैप टेक्स्ट है ना।
जी सर।
अब इस रैप टेक्स्ट को तो नहीं कर पाएगा वो, क्योंकि आप अगर सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला लगाते हैं, इसको सेलेक्ट करते हैं और बोलते हैं कि ऑल्ट एंटर, तो कर्सर नीचे आ गया क्या।
राइट।
तो यहाँ पे क्या करें, तो यहाँ पे काम आएगा हमारा ऊपर ऑप्शंस। ऊपर जो आप ऑप्शन देख रहे हैं वो काम। तो हम किसी एक सेल में डबल क्लिक करके ऑल्ट एंटर प्रेस कर देते हैं, फिर हम कोड की फॉर्मूला से जानेंगे कि ऑल्ट का कोड क्या है, तो 10 है। मतलब इसको अगर हम कैर के अंदर में डालेंगे तो सेम फीचर आएगा। हम इन दोनों को बराबर करके देख सकते हैं, ये दोनों सेल बराबर होंगे। तो यहाँ सुरेंद्र जी मैं क्या करूंगा कि यहाँ मैं लगाऊंगा फॉर्मूला सब्स्टिट्यूट का, इसको सेलेक्ट किया और हम ओल्ड वैल्यू को कैर के अंदर डालेंगे और फिर यहाँ पे हम देंगे स्पेस। आप देखिए ये आपका कवर हो गया।
तो कैर कोड का भी बहुत सारा यूज होता है। अब चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं ज्वाइन की। जैसे मैंने यहाँ पे सुजीत और यहाँ पे कुमार दे रखा है, इन दोनों को ज्वाइन करना है। तो इसके लिए कॉन्कैटिनेट का फॉर्मूला है, शायद आप लोग जो यूज करते थे कि पहले सेल बीच में स्पेस देना है तो इन्वर्टर को हमें स्पेस दे दीजिए और दूसरी सेल ये आपका कनेक्ट। इसको आप एन परसेंट से भी कर सकते हैं इस तरह से, एन परसेंट इन्वर्टर कॉमा में स्पेस अगेन एन परसेंट और इसको आप सेलेक्ट कर लीजिए। लेकिन अगर आपके पास लिस्ट है तब क्या होगा? जैसे मेरे पास एक लिस्ट है, इसको चाहिए तो कॉन्कैटिनेट फॉर्मूला या एन परसेंट एक एक सेल वो करता है, एक एरिया नहीं लेता है। तो लेटेस्ट Excel के अंदर में दो फॉर्मूले हैं, वो है कॉन्केट का फॉर्मूला और दूसरा है टेक्स्ट ज्वाइन का। कॉन्केट का फॉर्मूला आपका सेपरेटर नहीं लगाता है, लेकिन ये टेक्स्ट ज्वाइन में डिलिमीटर के जरिए आप कॉमा स्पेस का सेपरेटर लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे दिया कॉमा, क्या ब्लैंक को स्किप करना है? हाँ, और हम यहाँ पे सेलेक्ट करके एंटर प्रेस करें टेक्स्ट ज्वाइन। एक सेकेंड दीजिएगा।
सर थोड़ा सा स्लो में करिए
हाँ, क्या बोल रहे हैं सर? टेक्स्ट ज्वाइन का फॉर्मूला यूज कर सकते हैं एक रेंज को करने।
सर, थोड़ा सा स्लो में कीजिए सर, दिक्कत हो रहा है।
सर ये रिपीट क्लास है, ये आपकी टॉपिक नहीं है। आपकी जो क्लास चलेगी इसमें इस टॉपिक में दोबारा से पढ़ाऊंगा। ये शैलेंद्र जी की क्लास है और इनमें उनको बहुत सारे फॉर्मूला पढ़ना है, तो मैं स्लो नहीं पढ़ा सकता, ठीक है ना।
Okay sir,
revision class है
ओके
क्योंकि इसमें बहुत सारे फॉर्मूला पढ़ना है। जब आपकी क्लास चलेगी तो वहां भी इस फॉर्मूले को स्लोली एक एक करके समझाऊं।
ओके
मैंने आप लोगों को इनवाइट कर लिया था कि बता रहा हूँ तो आप भी जान लीजिएगा बस। मैंने क्लास शैलेंद्र जी की। Shailendra ji sorry sir, disturbance हो रही है इसके लिए।
okay sir.
अब यहाँ पे हम बात करते हैं जब दो सेल वैल्यू को लेते हैं, सुजीत एंड यहाँ पे हमने लिया कुमार, तो चलो ठीक है हो जा रहा है, इसमें यहाँ भी किया। लेकिन अगर कोई डेट है जैसे 1/1 और हमने इसको ले लिया, अब मुझे इन दोनों को ज्वाइन करना है, तो हम बोलेंगे कि हाँ, लिखेंगे यहाँ पे कि इक्वल फ्रॉम स्पेस दिया, एन परसेंट इसको सिलेक्ट किया, अगेन एन परसेंट स्पेस 2 दिया, फिर एन परसेंट इसको सिलेक्ट किया। तो क्या शैलेंद्र जी क्या लग रहा है, रिजल्ट सही आएगा या गलत आएगा?
शैलेंद्र जी
जी सर।
रिजल्ट कैसा आएगा, सही है गलत?
सर डेट है, मर्ज नहीं करेंगे मेरे ख्याल से इन क्वेश्चन से।
देखिए डेट को डालते ही ये नंबर में आ जाएगा, क्योंकि फॉर्मूला जो है ओरिजिनल पे चलता है, ओरिजिनल वैल्यू पे चलता है, ठीक है। बट एक प्रॉब्लम क्या है यहाँ पे, यहाँ पे डेट है तो डेट विजुअल है, ओरिजिनल में नंबर ही होता है। इसके ऊपर अगर जनरल फॉर्मेट आप लगाते हैं तो आप देखेंगे कि नंबर ही है। तो इसकी सॉल्यूशन ये है कि जहां जहां मैंने ये जो सिलेक्ट किया है E20 या G20, उसको किस में डालेंगे, टेक्स्ट फॉर्म में। और यहाँ पे मैं करूँगा DD-MMM-YY और फिर वापस इसको सेलेक्ट करेंगे और फॉर्मूला लगाएंगे टेक्स्ट, और इसको भी करेंगे हम यहाँ पे DD/MMM/YY और इसको एंटर प्रेस कर देंगे तो आपके सामने आपका रिजल्ट आएगा। तो यहाँ हुआ ज्वाइन का ऑप्शन, हमने यहाँ पे ज्वाइन किए। अब बात करते हैं सेपरेशन की। अगर किसी नंबर को अगर मुझे सेपरेट करना हो तो कैसे हो? तो इसको सेपरेट करने के लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है लेफ्ट का। लेफ्ट फॉर्मूला हम लेंगे और बोलेंगे 3 लेटर को अलग। मिड फॉर्मूला है, ये भी सेपरेट करता है बट इसको बताना पड़ता है कि मिड कहाँ से स्टार्ट है। तो तीसरा, चौथा, पांचवें नंबर से 3 करेक्टरों को अलग करना है, तो यहाँ से 5 करेक्टर को काउंट करके वहां से 3 करेक्टर को अलग करना है। हमने मिन लगा दिया गलती से, माफ कीजिए, हमें मिड लगाना। और राइट का फॉर्मूला राइट का। लेकिन जब ऑटोमेशन की बात हो, जैसे मेरे पास बहुत सारे ईमेल आईडी है और मुझे इनको अलग करना है, लेकिन अलग करने का जो तरीका है वो तरीका कुछ इस तरह से है। तरीका जो है कुछ इस तरह से, कैसे अलग करें, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे लेफ्ट का फॉर्मूला लगा दिया और मैंने बोला कि इसमें से 5 लेटर को अलग कर दे तो प्रॉब्लम होगा, क्योंकि 5 हर जगह पे कुमार थोड़ी होगा, कहीं पे सुजीत कुमार सिंह हो सकता है, कहीं पे कुछ हो सकता है, कहीं पे कुछ हो सकता है। तो मैं यहाँ सर्च का फॉर्मूला लगाऊंगा, किसका लगाऊंगा, सर्च का। सर्च फाइंड टेक्स्ट में मैंने बोला कि भाई एट the rate को सर्च करो। सर्च का लगाइए या फाइंड का लगाइए, दोनों सेम है, बस सर्च केस सेंसिटिव नहीं है, फाइंड आपका केस सेंसिटिव, लगता दोनों सेम है।
इसमें स्टार्ट नंबर हमने बोल दिया 1। तो इसने बताया कि kumar@iptindia.com के अंदर में जो एट the rate है वो छठे नंबर पे है। तो जहां हमने मैनुअली 5 दिया है उसके जगह पे 6 - 1 करेंगे। अब -1 क्यों किया? क्योंकि सर्च का रिजल्ट एट the rate तक की पोजीशन का है, मुझे तो एट the rate की पहले की चाहिए ना, तो इसलिए हमने -1। अब राइट के लिए भी हम यहाँ पे राइट का फॉर्मूला लगाएंगे। इसको सिलेक्ट करेंगे और इसको देंगे कि इसकी जो कंप्लीट लेंथ है, लेंथ, उस लेंथ में से माइनस कर दे 6 को और एंटर प्रेस कीजिए, रिजल्ट आपके सामने IPT India. अब इन दोनों फॉर्मूलों को मैंने अलग अलग बताया था और जो फॉर्मूला मर्जिंग मेथड समझाया था उस मेथड से इन दोनों को मर्ज कर सकते हैं कुछ इस तरह से। इस तरह से हम सेपरेशंस की बात करें। अगर इसमें आगे बात करें, जैसे कि मैं यहाँ पे करता हूँ कि मेरे पास राम लिखा हुआ है, यहाँ पे राम है, दोनों स्मॉल लेटर में क्या है। नॉर्मल अगर लुकअप if condition लगाते हैं इक्वल वगैरह तो दोनों सेम है, लेकिन मुझे एग्जैक्ट मैच करना है तो यहाँ पे आपको एग्जैक्ट फॉर्मूला का इस्तेमाल करना होगा, तब आपका अलग होगा। फॉल्स हो गया, अब दोनों इकट्ठा होगा तभी ट्रू आएगा। इसका यूज if वगैरह में आप कर सकते हैं। उसी तरह से मान लीजिए कि अगर आपने यहाँ पे सिंगल कोट में कोई नंबर यहाँ पे डाल दिया जो कि टेक्स्ट है, इसको कन्वर्ट करने के लिए आप वैल्यू या नंबर वैल्यू का फॉर्मूला लगा सकते हैं। उसके बाद टेक्स्ट का फॉर्मूला तो है ही, किसी भी चीज को अपने हिसाब से, जैसे मैंने यहाँ पे टेक्स्ट का फॉर्मूला लगा दिया और हमने यहाँ बोल दिया कि भाई मुझे इसमें सिर्फ M M M M चाहिए, तो सिर्फ मंथ अलग हो जाए। इस तरह की चीज़ें तो हम करते ही हैं। तो टेक्स्ट कैटेगरी की ये फॉर्मूला है। और भी बहुत सारी छोटी मोटी फॉर्मूले हैं, आप एक बार देख लीजिए सुरेंद्र जी, और आपको लगता है कि फॉर्मूला आपके लिए काम का है तो हम पढ़ा देंगे। अब अगला जो फॉर्मूला आता है वो आता है हमारा डेट का।
ठीक है सर।
तो चलिए डेट की कैलकुलेशन, ये आज की लास्ट कैटेगरी है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा फिर नहीं तो। लास्ट कैटेगरी में हम बात कर रहे हैं कि डेट जो है आपका वो कैसे एंटर करेंगे। तो यहाँ पर दिख रहा है 7/2/2022। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा कि आज के अगर डेट लिखना है तो आप देखिएगा आपका डेट का फॉर्मेट क्या है। तो मेरा डेट का फॉर्मेट है DDMMYY। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा DD मतलब कि 2/7।
तो ये मेरा DDMMY का फॉर्मेट है, बट आपका हो सकता है कि अलग अलग का फॉर्मेट हो, तो अपने फॉर्मेट के हिसाब से करेंगे। कभी कभी दिक्कत क्या होता है कि अगर मान लीजिए कि अब मैं आपको ये फाइल भेजूं तो ये 2 जुलाई आपके यहाँ 7 फरवरी बन जाएगा, क्योंकि मेरा जो मंथ है वो आपका डे बन जाएगा और मेरा डे आपका मंथ बन जाएगा। तो ऐसी प्रॉब्लम हो तो हमेशा इसको डेट फॉर्मूला में डालें कि 2022, 7, 2, एंड पे प्रेस कीजिए, आपके सामने रिजल्ट। ओके, अब मुझे इसमें से मान लीजिए कि सेपरेशन करना है, तो आप यहाँ पे जो है ईयर का फॉर्मूला लगाइए। ईयर का फॉर्मूला इसमें से ईयर अलग कर देगा, मंथ का फॉर्मूला इसमें से मंथ अलग कर देगा, डे का फॉर्मूला इसमें से डे को अलग कर देगा। फिर वापस अब डेट के फॉर्मूले से तीनों को कंबाइन कर सकते हैं इस तरह से। उसके बाद system में दो चीजें होती है, एक होती है टुडे का फॉर्मूला जो कि system डेट एंड टाइम देती है, दूसरा होता है हमारा नाउ का फॉर्मूला जो कि आपका system डेट एंड टाइम दोनों देती है। अब बात करते हैं एडिशंस। जैसे आज की डेट में अगर मुझे 20 दिन जोड़ने हैं तो मैं जस्ट कुछ नहीं करना है, प्लस कर देना है दोनों को, आ जाएगा। लेकिन मुझे आज की डेट में 3 महीने जोड़ने हैं तो अब ऐसा नहीं कि आप उसको 90 डेज ऐड कर दें, वो गलत होगा। उसके लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है ई डेट का। ई डेट हमने इसको सिलेक्ट किया, मंथ हमने 3 डाला, एंटर प्रेस किया, आपका आ जाएगा। देखिए जनरल फॉर्मेट में आता है, इसके ऊपर डेट का फॉर्मेट अप्लाई कीजिए। इसका शॉर्टकट होता है कंट्रोल शिफ्ट हैश की, आपके सामने आ जाएगा। माइनस करना है तो मंथ को माइनस में रखिए तो माइनस हो जाएगा, प्लस में करना है तो प्लस हो जाएगा। लेकिन किसी डेट में मुझे 2 साल 4 महीने 22 दिन ऐड करना। अब इसके लिए कोई फॉर्मूला नहीं है, लेकिन जो ये मेथड बताया ना, इस मेथड की यूज करते हैं। हम क्या करेंगे कि डेट का फॉर्मूला लगाएंगे, इसमें से ईयर को अलग करेंगे। ईयर जो 2022 को हमने लिए, इसमें +2 कर दिया। फिर मंथ में मंथ को लिए +4 साल, फिर डे में हमने डे को अलग किया और +22, एक पीरियड ऐड हो जाएगा। तो एडिशन आप इस तरह से कर सकते हैं।
इसी तरह से अगर दो डेट के बीच में डिफरेंस निकालना हो, जैसे 1 जनवरी और आज के डेट में डिफरेंस निकालना हो, तो आप जो है इसको माइनस कर सकते हैं, या फिर आप इसमें लगा सकते हैं डेज का formula, last date select date, ये data आ जाए। लेकिन एक फॉर्मूला होता है डेट 360, ये साल को 365 दिन नहीं 360 दिन रखता है। तो यहाँ पे इसको सेलेक्ट किया एंड इसको सेलेक्ट किया, एंटर प्रेस करेंगे, ये देखिए 181 दिन दिखेगा, मतलब कि इसने एक कम दिया क्योंकि 60 को 365 नहीं 360 दिन के अकॉर्डिंग चला है। अब इसमें आगे बढ़ते हैं, ये हो गई। हाँ, इसमें अब आगे के टॉपिक पे बढ़ते हैं। मान लीजिए मुझे दो डेट के बीच में वर्किंग डे चाहिए, सैटरडे संडे और लिस्ट ऑफ हॉलीडे है मेरे पास, जैसे कि 1 जनवरी 10 जनवरी इस तरह का, उसको हटाना है। तो इसके लिए लगाते हैं network date, start date, end date और हॉलीडे। तो जो हॉलीडे के कॉलम में लिस्ट दिया ना, उस डेट को और सैटरडे संडे के डेट को इग्नोर करके ये आपको नेटवर्किंग डे दिखा देगा कि 130 दिन हुए। लेकिन कभी कभी क्या होता है, सैटरडे एंड संडे छुट्टी नहीं होती, संडे संडे छुट्टी होती है, तो उसके लिए लगाते हैं network days dot INTL international, start date comma end date और यहाँ पे हॉलीडे लिस्ट। तो मेरे पास जो हॉलीडे लिस्ट है वो क्या है, मान लीजिए मेरी छुट्टी संडे को होती है, तो संडे सेलेक्ट करके एंटर प्रेस किया तो आप देखिए आपके सामने 157 डेज आ गए। तो एक भी कैसे क्या होता है कि हमारे पास आज मैंने हमारे बैंक में हमने कोई मान लीजिए कोई प्रोसीजर किया और 15 वर्किंग डे का टाइम लगेगा, तो इसके लिए हमारे पास वर्क डे का फॉर्मूला है जो बताएगा कि 2 तारीख से 15 वर्किंग डेज बाद कितना कौन सा डेट आएगा, बट सैटरडे संडे को इग्नोर करेगा एंड हॉलीडे लिस्ट जो आपने सेलेक्ट किया नंबर फॉर्मेट में आएगा, हैश टैग लगा दीजिए कंट्रोल शिफ्ट के साथ, डेट आ जाएगा। ऐसे हमारे पास work day dot INTL है जो कि दो डेट के बीच का डिफरेंस बताता है, नंबर डेट डेट बताता है डिफरेंस के साथ, लेकिन सैटरडे संडे नहीं, आपके पर्टिकुलर हॉलीडे के अकॉर्डिंग, वीकेंड के अकॉर्डिंग सॉरी। अब यहाँ पे कोई भी अगर आप डेट डालते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे आज का डेट डाल दिया, तो दो चीज़ें पता कर सकते हैं आप। आप यहाँ पता कर सकते हैं EO month, इस साल का कौन सा महीना, इस महीने का, सॉरी माफ कीजिएगा, इस महीने का कौन सा लास्ट डेट है।
तो जो भी लगाएंगे उस महीने की लास्ट डेट आएगा। अगर आपने 0 दिया, अगर आप 1 दीजिएगा तो इस डेट के अगले, इस मंथ के अगले मंथ में का लास्ट डेट कौन सा है। अगर जी माइनस में करेंगे तो आपको पिछले महीने का दिखाएगा। उसी तरह से यहाँ पे आता है वीक नम। वीक नम बताता है, नहीं सॉरी, वीक नम कि आखिर साल का कौन सा वीक चल रहा है, तो 27वां वीक चल रहा है। ऐसे मान लीजिए बहुत सारे डेज है आपके, आप चाहते हैं कि पता चल जाए कि कौन सा दिन है, तो कौन सा दिन पता करने के लिए अगर टेक्स्ट में चाहते हैं तो टेक्स्ट का फॉर्मूला लगाइए, यहाँ पे 3 बार डीडी कर दीजिए, नीचे तक ड्रैग कीजिए, आपके पास रिजल्ट आ जाए। लेकिन नंबर में चाहते हैं तो इसके लिए हम यूज करेंगे वीक डे का फॉर्मूला। इसको सेलेक्ट किया, एंटर। तो आज वीक का 7वां छठा दिन है ना, क्योंकि हमने यहाँ पे रिटर्न टाइप सेलेक्ट नहीं किया। रिटर्न टाइप में 2 सेलेक्ट करेंगे तो मंडे टू संडे चलेगा। ये थी हमारी डेट की कैलकुलेशन। अब टाइम की कैलकुलेशन पे बात करें। टाइम को टाइप करने के लिए आप 10, जैसे मान लीजिए 9:09 है तो 09 करेंगे, एंटर प्रेस करें, हो जाएगा। बट 9:09 अगर शाम का है तो आपको दो तरीके से डालनी पड़ेगी, PM लिख दीजिए या फिर डायरेक्ट डाल दीजिए यहाँ पे 21 स्लैश इस तरह से, 21/30 इस तरह से। अब टाइम को भी सेपरेट कर सकते हैं टाइम फॉर्मूले से, इसमें से अलग कर लीजिए। मुझे यहाँ पे मुझे मान लीजिए आवर को अलग करना है तो आवर अलग कर देगा, मिनट अलग करना है तो मिनट अलग कर, तीन हो गया, मिनट अलग कर देगा, सेकंड है तो सेकंड को अलग कर देगा, और फिर टाइम फॉर्मूला इसको आपस में कंबाइन कर देगा। अब टाइम फॉर्मूले में कुछ अगर जोड़ना है तो कैसे जोड़ेंगे, जैसे यहाँ पे 10:30 में मुझे 20 मिनट जोड़ना है, तो अगर आप 20 मिनट को टाइम फॉर्मेट में रखे हुए हैं तो आप इजीली जोड़ ले, कोई दिक्कत नहीं है। बस 20 इन the number format है तो प्रॉब्लम है, क्योंकि Excel में 1 = 24 आवर होता है, तो 20 घंटे नहीं, 20 मिनट नहीं, 20 मल्टीप्लाई बाई 24 ऐड होगा। तो उस केस में हम क्या करेंगे, इसको प्लस करेंगे टाइम में, और यहाँ पे 20 को सेलेक्ट करेंगे, नहीं 20 मिनट है ना, यहाँ पे कॉमा 20 मिनट 0 सेकेंड, तब आसानी से ऐड कर सकते हैं।
उसी तरह से मान लीजिए कि डिफरेंस निकालना है कि आप सुबह 10 बजे office गए और शाम के आप जो है 8 बजे office से वापस आए, कितना देर काम किया, तो latest date latest time minus oldest time आपका रिजल्ट आएगा। लेकिन अगर प्रॉब्लम है कि आपने आज office गया, जैसे कि 2 तारीख को आप दोपहर के 2 तारीख को दोपहर के 2 बजे आप office गए, तो डेट एंड टाइम एक इकट्ठा लिखिए और आप जो है 3 तारीख को शाम के 2:30 में, रात सॉरी भोर में वापस आए, तो डेट चेंज हो गया ना। तो यहाँ पे latest date and time minus oldest date and time करेंगे और फिर इसके ऊपर टाइम का अप्लाई कर दें तो आपको बता देगा कि 12.5 घंटे का डिफरेंस है। तो इसको हम टाइम को कन्वर्ट करते हैं। तो सुरेंद्र जी आज कुछ ज़्यादा हो जाएगा तो मैं यहीं पे स्टॉप करता हूँ आज की क्लास को। तो आज की क्लास में हमने mathematical calculation, logical operators, logical formulae, text formula, date and time formulae को कवर किया। अच्छा, आप लोग सोच रहे होंगे कि लॉजिकल फॉर्मूला में बहुत सारा था बट बताया कम, तो कुछ फॉर्मूले से लैम्डा हो गया, लेट हो गया, मेक एरे हो गया, मैप हो गया, रिड्यूस हो गया, स्कैन हो गया, ये जो फॉर्मूले हैं ना ये लेटेस्ट Excel के फॉर्मूले हैं और एरे बेस्ड फॉर्मूला। जब आपको मैं एरे फॉर्मूला कराऊंगा तो सारे फॉर्मूले समझाऊंगा, अभी आपको समझ में नहीं आएगा। तो कल हम सेम टाइम ज्वाइन करेंगे, कल हम बात करेंगे लॉजिकल वी लुकअप, एच लुकअप की जो होती क्लास है उस पर हम डिस्कस करेंगे। तो कल भी सेम इसी तरह से हम क्लास।
सर थोड़ा सा आगे बताया ना सर।